नमस्कार, मैं हूं अरविंद कुमार और आप देख रहे हैं KMTalks। आज एक बार फिर एक नया चैप्टर से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है Algebric expression. तो चलते हैं, देखते हैं Algebric expression क्या होता है। Algebric expression वो एक्सप्रेशन होता है जिसमें वेरिएबल प्रेजेंट रहते हैं, जिसमें वेरिएबल प्रेजेंट रहते हैं। जैसे मान लीजिए पहले हम जान लेते हैं वेरिएबल और कांस्टेंट क्या होते हैं। जैसे मान लीजिए x, x को हम वेरिएबल मानते हैं, कैसे अभी बता रहे हैं। 5 को कांस्टेंट मानते हैं, कांस्टेंट। अब इसको वेरिएबल क्यों मानते हैं, इसको कांस्टेंट क्यों मानते हैं? इसकी जो वैल्यू है फिक्स नहीं है, कोई कुछ भी आ सकता है, इसलिए इसको वेरिएबल कहते हैं। इसकी कोई वैल्यू फिक्स नहीं है। एक्स, एक्स मीन्स हमको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या वैल्यू है इसकी, लेकिन इसको अगर देखें तो फाइव, फाइव को हमें पता है कि इसका वैल्यू फाइव ही होगा, चाहे जो भी हो वैल्यू फाइव होगा, लेकिन इसका हम नहीं कह सकते, तो इसीलिए ये वेरिएबल है, इसलिए इसको कांस्टेंट कहते हैं। अब हम देखते हैं, एक क्वेश्चन आता है कितने टर्म का है, तो यहाँ पे देखते हैं फाइव, यहाँ पे कोई प्लस, जहाँ पे देखिए जहाँ पे प्लस माइनस रहेगा वहाँ सेपरेशन होगा, प्लस और माइनस रहेगा वहाँ सेपरेट होगा, वहाँ पे टर्म दिखेगा कितने टर्म है कितने नहीं है। और जहाँ पे डिवीज़न मल्टीप्लिकेशन होता है वहाँ पे कोई भी सेपरेशन नहीं होता है, कोई भी टर्म का सेपरेशन नहीं होता है। तो आइए देखते हैं टर्म क्या होते हैं। फाइव देखिए, फाइव के अलावा कोई टर्म नहीं है। अगर टर्म होता तो यहाँ प्लस और माइनस कुछ दिया होता। यहाँ पे फाइव केवल वन टर्म है तो ये कांस्टेंट भी है, वन टर्म है। अब यहाँ पे देखिए प्लस आया है बीच में, फाइव प्लस एक्स, तो इसमें एक टर्म दो टर्म, टू टर्म्स के हैं ये। अब यहाँ पे देखिए five upon x one term का है, वन टर्म क्या क्यों है, यहाँ पे देखिए एक्स भी प्रेजेंट था, फाइव भी प्रेजेंट था, लेकिन यहाँ पे फाइव अपॉन एक्स है, तो ये वाला रूल लग रहा है कि division and multiplication do not separate, तो डिवीज़न में है इस, इसलिए ये सेपरेट नहीं करेगा और वन टर्म ही कहलाएगा। और चौथा देखते हैं five plus x minus y. अब इसमें देखिए टर्म प्लस और माइनस सेपरेट करते हैं तो एक टर्म ये हुआ, प्लस सेपरेट कर दिया, एक्स हुआ, माइनस फिर सेपरेट कर दिया, तो थ्री टर्म हो गया, फाइव एक्स वाई, थ्री टर्म हो गए। यहाँ प्लस और माइनस सेपरेट कर दिया टर्म को। हम एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के कुछ रूल जान लेते हैं और कुछ एग्जाम्पल उसके करके समझ लेते हैं कि Algebric expression में कैसे एडिशन और सब्ट्रैक्शन करते हैं।
एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीज़न। अभी हम आपको एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के बारे में ही बताएंगे, आगे की वीडियो में एडिशन, सब्ट्रैक्शन और डिवीज़न का बारे में बताएंगे। तो एडिशन कब होता है? जब लाइक टर्म हो, जब दो लाइक टर्म हो तभी एडिशन होता है। लाइक टर्म और अनलाइक टर्म क्या होता है? जैसे मान लो x हुआ प्लस टू एक्स हुआ, इसमें देखिए वेरिएबल दोनों में सेम है, यहाँ पे भी x है, यहाँ पे भी x है, तो ये लाइक टर्म हुए, थ्री एक्स हो जाएगा इसका एडिशन, ठीक। और जैसे मान लो फोर हो गया और प्लस एक्स हो गया, यहाँ पे देखिए कांस्टेंट है, एक वेरिएबल है, तो यहाँ पे इसका एडिशन नहीं हो पाएगा, इसका आंसर यही रहेगा, ठीक है। इसमें अनलाइक टर्म है, ये अलग है, ये अलग है, ठीक है, ये अनलाइक टर्म कहलाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, x प्लस एक्स, दोनों लाइक टर्म है, तो x one x plus one x, इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि one x plus one x two x, ठीक। जैसे हमने आपको बताया था like term unlike term, four x plus y में आ, इसमें दो वेरिएबल हैं बट ये अनलाइक टर्म है, इसलिए इसका एडिशन यही रहेगा फोर एक्स प्लस वाई। अब मल्टीप्लिकेशन में हम देखते हैं क्या होता है। मल्टीप्लिकेशन करने से पहले एक बेसिक मेथड हम लोग डिटेल में एक्सप्लेन कर लेते हैं। देखिए क्या होता है, यहाँ पे देखिए x इंटू एक्स है। अब मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं उसका रूल, अगर बेस बेस इसको कहते हैं और एक्सपोनेंट इसको, बेस ये है, एक्सपोनेंट कुछ वन लिख देते हैं, टू कर देते हैं, ये एक्सपोनेंट हो गया। यहाँ का एक्सपोनेंट दो है जिसको पावर कहते हैं, जिसको पावर कहते हैं, तो टू यहाँ पे, यहाँ पे वन, तो ये हो गया एक्सपोनेंट, ये बेस है। तो मल्टीप्लिकेशन में कभी-कभी रूल लगता है कि बताइए x इंटू एक्स क्या होगा, यहाँ पे दिया हुआ है, तो बेस को हम लोग ऐसे लिख देते हैं और जो वो है एक्सपोनेंट है उसको ऐड कर देते हैं। एक्सपोनेंट मतलब यहाँ पे वन था, यहाँ पे वन है, तो वन प्लस वन एडिशन कर देते हैं, तो x की पावर टू हो जाता है। तो ऐसे ही यहाँ पे x power n, x power one, x की पावर वन, तो x की पावर टू हो जाएगा, एक्स स्क्वायर जिसको कहते हैं। X into y, x into y, x into x y हो जाता है, x y. Four x plus five y, तो पहले इसमें फोर एक्स प्लस फाइव में कांस्टेंट, जो कांस्टेंट है उसको पहले मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, और यहाँ पे x इंटू वाई बचा तो x इंटू वाई ऐसे ही लिख दिए। तो थैंक यू, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग और डिटेल में समझेंगे।